जाहिंद वंदे मात्रम प्यारी साथियों आचुके हैं एक और जबरदस्त नई वीडियो के साथ कौन सी वीडियो है दोस्तों आपके लिए ये है साथियों राजिस्तान सहायक ओप्रेटर एपरेंटिस सीधी भरती 2024 जी हाँ दोस्तों apprentice की भरती निकली है जो की तुम्हारे सहायक operator के उपर है ठीक है न assistant operator की CD भरती है apprentice की ये all India के candidate इसमें forum भर सकते हैं हर जगह पर निकली है ये ठीक है राजस्तान में भी है हरियाना में भी है गुजरात में भी है UP में भी है चंडीगड में भी है दिल्ली में भी है हर जगह पर ये भरती है हिमाचल प्रदेश में भी है तो सभी इसमें आवेदन कर पाएंगे कोई दिक्कत नहीं है साथियों संपून जानकारी मा आपको दूँगा बिना परिक्स्या सीधी भरती होगी इसमें ग्वेतन कितना मिलेगा योग्यता क्या है चयन कैसे होगा कौन कौन आवेदन कर सकता है आवेदन कहां से करना होगा सारे की सारी जानकारी आपको मिलने वाली है एकदम आसान और सरलभासा में तो अभी तक आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो फटा फट से आप चैनल से जुड़ जाएगे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ओम वीर रोजगार आपी का चैनल है दोस्त ये काली पट्टी में सब्सक्राइब एक रखा है ना इसको दुआदो इसको दुआदोगे तो चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा आप हम से जुड़ जाओगे हम आप से जुड़ जाएगे फिर जो भी खबर आएगी जो भी भरती आएगी ततकाल प्रभाव से आपके साथ से एर कर दी जाएगी तो चलो शुरू करते हैं नमस्कार साथियों मैं राजेस गूजर स्वागत करता हूँ आप सभी प्यारे साथियों का ओमवी रोजगार के यूटूब चैनल में आप कोई फटाफट से इसकी सारी की सारी जानकारी हम आपको समझाने वाले हैं राजस्तान सहायक ओपरेटर एपरेंटिस भरती दो हजार चोबीस एन एपीएस दुवारा यानि की नेशनल एपरेंटिसी प्रमोशन स्कीम ये एन एपीएस जो है ये आपका एपरेंटिस करवाती है ठीक है साब असिस्टेंट ओपरेटर भरती है जिसमें महिला और पुरूस आल इंडिया के आवेदन कर सकते है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अपने अपने जगह पर कर देना हाँ कोई दिक्कत नहीं है इसके जो ओनलाइन आवेदन है वो एक मई से सुरू है और 26 जून लास्ट डेट रहने वाली है 26 जून 2024 आवेदन कैसे करना है आवेदन आप अपने मोबाइल से ही कर सकते है लिंक भी दिया गया है लिंक भी आपको मिल जाएगा ठीक है न सारी चीज़े समझाने वाले हैं फिर भी आपके मन में कोई confusion रह जाता है कोई doubt रह जाती है तो आप comment कर दीजिएगा हम आपका जवाब ज़रूर देंगे अगर आप हमसे contact करना चाते हैं संपर्क करना चाते हैं तो ओमवी रोजगार के Instagram को follow कर लीजिए Instagram के माद्यम से आप हमसे audio call करके बात कर सकते हैं ठीक है जी और Instagram पर आप कोई भी message करोगे तो उसका reply भी आपको ज़रूर दे दिया जाएगा अच्छा जी अब बात करते हैं link की तो link कहां से मिलेगा आपको link इसी video के नीचे description में दिया गया है उस link को आप दबाओगे तो इस भरती की पूरी जानकरी भी आप देख लोगे और भी आपको link से आवेदन भी करना है ठीक है offline forum नहीं है online forum है ठीक है ना online है अगर भई तुमारे काबू भी ना लगे तो आप इमित्तर से भी भरवा सकते हो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है forum फीस 0 रुपए है आप अपने खुद के mobile से इसमें registration कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है जी और इसका full notification जो है वो आपको उस link को दबाते ही मिल जाएगा अब ये जो है साहे को operator असिस्टेंट operator बोलते हैं इसको 1881 पद हैं इसमें योग्यता केवल आठवी पास मांगी है और वजीफा भी आपको मिलेगा भाईया 5000 रुपए परती महिने ठीक है ये जो नोकरी नहीं है इस बात का विश्यज ध्यान रख लेना apprentice की भरती है apprentice का मतलब ये होता कि आपको course करवाएंगे किस चीज का course करवाएंगे सब सहायक operator का course करवाएंगे जिसको assistant operator बोलते हैं समझ रहे हो एक परसेंट भी doubt नहीं रहेगी आपको clear समझा दूँगा बस चिंता मत करवा assistant operator का course करवा रहे हैं एक साल का course है और इस एक साल के course को आप करते हो आपका number आ जाता है इसमें आठवी पास की मारक सीट अगर आपके पास है तो आप इसमें link से आवेदन कर सकते हैं आपको 5000 रुपे महिने की महिने तनखा भी देंगे ये ठीक है एक साल तक course भी करवाएंगे और तुमसे काम भी करवाएंगे यानि कि ये course जो होगा ये आपका practical minimum होगा यानि कि आपसे काम करवाया जाएगा सिखाया जाएगा ट्रेनिंग दी जाएगी आपको और जब एक साल की ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी तो आपको certificate दिया जाएगा ठीक है साब NAPS के दुआरा ये course करवाया जा रहा है जो कि national apprenticeship promotion scheme है ये ठीक है इसके दुआरा ये आवेदन करवाया जा रहे है इसी के दुआरा आपका course करवाया जाएगा और course का location भी बता रहे हैं सारी चीज़े देखने वाले हैं बिना परिक्षा सीधी भरती है यानि कि इसमें कोई प्रिक्षा नहीं ली जाएगी एज की बात करां तो 18 से 37 साल के महिला पुरूसिस में आवेदन कर सकते हैं 18 से 37 छूट वगरा कुछ नहीं है फोरम फीज 0 रुपय है कुछ भी नहीं लगेगा चैयन कैसे होगा सबसे पहले सोर्ट लिष्ट किया जाएगा जैसे आपने आवेदन कर दिया अब 8 वी में आपकी कितनी परसंटेज बढ़ी है तो उस हिसाब से 8 वी की परसंटेज देखी जाएगी अगर किसी ने 10 वी परसंटेज लगाई है एक साल तक कोर्स करवाएंगे तुमको कमपनी कौन सी है जो कोर्स करवा रही है तो वो है केवी हुमेन रिसोर्स सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड यह एक प्राइवेट लिमिटेड कमपनी है जो यह कोर्स करवा रही है आपको प्रसिक्षन दे रही है training दे रही है फिर एक साल तक आप उसमें training करो काम सीखो और आपको 5000 रुपए महिने की महिने पैसे भी मिलेंगे आपका course भी complete हो जाएगा और एक साल के बाद में आपको डिपलोमा भी मिल जाएगा उस डिपलोमा का क्या करें साब हम तो उस डिपलोमा से आप किसी भी private limited company में job कर सकते हैं इसके सहाय कोपरेटर के उपर आप काम कर सकते हैं ठीक है न दोस्तों बिलकुल अब ये चीजे हैं कहां कहां पर ये भरती है तो रास्तान भी है हरियाना है चंडिगड है यूपी है दिल्ली है गुजरात है और हिमाचल प्रदेश है और भी ज्यादा है जो आपको notification में दिखे जाएगा जहां के candidate हैं वही पर apply करें समझ रहे हूं में क्या बोल रहा हूं क्यूंकि इसमें आपको 5000 रुपए वजीफा मिलेगा लेकिन रहने खाने के जो सुवीदा है उसका भया अधरधार काम है देखो अगर इस company में canteen सुवीदा होती है तब तो आपको खाना मिल जाएगा अगर canteen सुवीदा बगरा नहीं होगी तो फिर रहने खाने के सुवीदा तुमको इकरनी पड़ेगी क्योंकि रहने की सुवीदा खाने की सुवीदा जो है ये तो course करवा रहे हैं course की फीश नहीं ले रहे हैं आपसे ठीक है आपको course फिरी में करवा रहे हैं 5,000 रुपई आपको मिलेंगे भी और रहने खाने की जो सुवीदा है वो मैं ये कहना चाऊंगा कि आप company के उपर भी ना रहें क्योंकि ये भी पैसे लेते हैं फिर इनकी canteen रहती है तो canteen में भी पैसे लेगें आपके ठीक है तो ये चीजे हैं तो इसमें आप कोण कोण forum भर सकता है जो राजस्तान के हैं राजस्तान में forum भरें हर्याना वाले हर्याना में भरें चंडिगड़ वाले चंडिगड़ में भरें यूपी वाले यूपी में भरें दिल्ली वाले दिल्ली में भरें गुजरात वाले गुजरात में भरें इससे फाइदा ये होगा कि आप डाउन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपका घर यादी नजदीक होगा, तो आप डाउन भी कर सकते हैं, और वहाँ पर आप देख लेना कोई दिक्कत नहीं है, अगर रहना खाना आपको वहीं पर मिल जाता है, बढ़िया कम दामों म रह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ठीक है जी, क्योंकि रहने के लिए क्या है काम तो ये करवाएंगे, आप से ट्रेनिंग तो होगी तो रहना थो आपको वैसे भी भही पर है ठीक है ना, ये चीजे हैं हाँ भई आपको खाने के सुविदा और बैठानी पड़ेगी थोड़ी सी, वो भी आप कर लेना अब राजस्तान वाडों के लिए जो मैं बता रहा हूँ वो कोर्स का लोकेशन कोर्स कहां पर करवाया जाएगा राजस्तान वाडों को, देखो खसरा नमर 455 हनुमान मंदिर के सामने यह है कटोरी वाला तिबारा विलेज, राइसिस तिजारा रोड, अलवर, राजस्तान पिन कोड नमर 301-001 इस एड्रेस पर आपका यह कोर्स करवाया जाएगा एक साल तक आपको यहीं पर ट्रेनिंग दी जाएगी और यहीं पर आपको 5,000 रुपे महिने के महिने मिलेंगे साथियों तो राजस्तान के जो भी निवासी हैं तो वो यहां पर आ सकते हैं अलवर में लोकेशन हैं यहां पर कोर्स कर सकते हैं ठीक है, जो भी अलवर के कंडिडेट हैं वो तो आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो बाहर के भी राजिस्तान के भी कहीं से आना चाते हैं तो उनको भी अलवर ही यहां पर रहना पड़ेगा यहीं पर कोर्स करवाएंगे यह ठीक है साथियों यह कोई सरकारी नोकरी नहीं है यह एक एप्रिंटिस का कोर्स करवा रहे हैं चैनल पर पहली बार आए हैं तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि देश में जितनी भी भरतिया निकलती हैं तमाम भरतियों के जानकारी हम आपको देते रहते हैं तो जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलूँगा एक और जबरदस्त ऐसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए सभी प्यारे साथियों को जै हिंद जै भारत